और आगे बरते बताते हैं आपको लोगसभाज चुनाव के प्रचार के आखरे दिन समाजवादी पार्टी अध्याक्ष अखिलेश यादव दो जनसभाओं को संबोधित करेंगे आज कहा कहा पर अखिलेश यादव की जनसभाओं होनी है यह जान लीजे आप आज अखिलेश चुनावी जनसभाओं को संबोधित करेंगे महाराज गन्ज में समाजवादी पार्टी के अध्याक्ष अखिलेश यादव पहुचेंगे और शत्तिसगर के पूर्वसीयं घुपेश वगेल भियां पर मौजूद रहेंगे दोपेर बारा बजे महाराज गन्ज के निचलोल में कॉंगरिस प्रत्याशी विरेंद्र चौदरी के समर्थन में चुनावी जनसभा करने वाले हैं इसके वादा कि लेश दोपेर एक अचकल 45 मिनट पर गोंसी लोग सभा शेत्र के कोपा गन्ज में समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी राजीव राय के समर्थन में चु केंद्र मंत्री स्मृति रानी आज वारानसी दोरे पर रहने वाली है पिये मोदी के लिए चुना प्रचार वो करेंगी दोपेर एक बज़े स्मृति रानी जनसभा को करेंगी संबोधित कादंबनी लोन शिवपूर वारानसी में जनसभा होंगी संबोधित और जनसभा में बीजेपी के कई पदादिकारी और नेता मौजूद रहें All India, Muslim जमात के रश्य अध्यक्ष, मौलाना, शाबुदीन, रश्वी, बरेलवी ने मौसल्मानों से पिये मोदी को सपोर्ट करने की अपील की है, क्या बोड़ रहे हैं वो, सुनिए सपा के लीडरों ने, और खासतर अखरेश यादों ने, हाशे पिकर दिया तो अब ऐसी सूरत हाल में, परधान मंतीर नेरिंदर मोदी से मुसल्मानों को जुणना चाहिए, उन्होंने दोस्ती का हाथ बढ़ाया है, तो इस दोस्ती का हाथ दोस्ती के साथ में होना चाहिए खबर रामपूर से है, जहाँ पर डुंगरपूर मामले में समाजवादी पार्टी के नेता आजम खां दोशी करार दिये गए रामपूर की MPMLA कौर्ट ने आजम खां को दोशी माना, दुंगरपूर बस्ती को जबरन खाली कराने, लूट पार्ट और धमकाने के आरोप सही साबित हुए इस मामले में 2019 में केस दर्च किया गया था, 6 इसमबर 2016 का ये मामला है आजम खां जरी ABC पेश कोई थे और 556 बटा 19 की जो फाइल लगी हुई थी, आप जो निर्णय में उसमें निर्णय आया है अधालत का, जो विशेस न्याइदीस MPMLA कोर्ट, सेशन कोर्ट, डॉक्टर विजक मार की कोर्ट से आया है इसमें आजम खां भरकतली, इन दोनों लोगों की दो शिद्धी की गए हुई एक छोड़े से ब्रेक के लिया रुकना होगा, ब्रेक के उस पार लोट रहे हैं पार की खबरों के साथ